सवापती महुदे, मैं अनुराग ठाकुर्द जी जुआरा जो राश्टपती के महामहीम राश्टपती के अभिभासन परधन नवाद का प्रस्ताव पेस हुआ है, उसके समर्थन में बोलने के लिए खड़ा हुआ महामहीम राश्टपती महुदेया ने अपने अभिभासन में पिछले दस वरसों में इस देश के आधरनिये प्रधान मंत्री नरेंदर मोदी जी के नेतरितु में जो काम किया है उसका दरपन उस राश्टपती के अभिभासन में है और अभी आने वाले बजट में जब अगले सत्र में इस देश के लिए बजट पेस होगा तो उस समय पांच वरसों के कार्जकरम के साथ परफॉर्म रिफॉर्म और ट्रांस फॉर्म का पूरा संकलन और प प्रधान मंत्री जी ने तीसरा कार्जकाल पूरा किया अधि तीसरा कार्जकाल उनका प्रारंभ हुआ और इस देश की जंता ने तीसरे कार्जकाल के लिए उनको मत दिया वोट दिया और पूर्ण समर्थन के साथ सरकार बनने का बहुम पूरे चुनाओ के दौरान क्या परचार हो रहा था पूरे चुनाओ के दौरान जो अभियान देखिएगा और जो खास करके विरोधी दल के नेता का आज जो भासन था और उनके चुनाओ परचार का जो भासन था अगर दोनों को मिला के देखिएगा तो लगेगा कि वही के परचार में पब्लिक मीटिंग में भासन दे रहे इस तरह के दुस्परचार इस तरह के दुस्परचार संबैधानिक संस्थाओं पर हमला आज भी संबेधानिक संस्थाओं पर हमला कर रहते हैं आज भी रहा लोकसभा के अध्यक्ष की संस्थाओं पर हमला कर रहते हैं और उस समय भी संबेधानिक संस्थाओं पर उन्होंने हमला किया लेकिन जनता ने रिजेक्ट कर दिया जनता ने उसको रिजेक्ट कर दिया जनता ने जो मूदी जी का सबका साथ सबका विश्वास और सबके अविकास का जो मूल मंतर था उसको स्विकार किया और पूर्ण पहुमत की सरकार बनाने का जनादेश दिया लेकिन क्या किजिएगा आज भी वह बोल रहे थे अब आपको हम एक बात बताना चाहते हैं कि देश की जनता ने जो तीसरे कार्जकाल के लिए मोदी जी को जो समर्थन दिया है उसक स्क्रस्पस्ट संदेश है कि वरस्टाचार पर जो आपने हमला किया है उसको जारी रखिये और इस देश से वरस्टाचारियों को समात करने का काम करिये इसके लिए इस देश की जनता ने दिया है अर्थ वhrasth हमें अर्थ वह स्थामें इसमे सुधार के जो कार्द क्रम मोधी जी को तीसरे कार्ज काल के लिए अपना बहुमत दिया है मोधी जी को गरीबों की सेवा करने के लिए जो उनके कार्ज करम चलते रहे उस कार्ज करम पर मोहर लगाया देश की जनता ने इनको रिजेक्ट किया इनको अस्विकार किया इसलिए मोधी जी को जो तीसरे कार्ड काल मिला है वो विक्सित रास्ट बनाने का जो मोधी जी का संकल्प है उस पर आजे बढ़ने के लिए देश की जंता ने मोधी जी को तीसरे कार्ड काल के लिए अपना मोहर लगाना और अपनी स्विकिर्टी दी है लेकिन, लेकिन सभापती महोदे, लेकिन सभापती महोदे, उनाई सभापती महोदे 1971 का चुनाओ हो रहा था 1971 में इस डेश में एक चुनाओ हुआ था और उस डेश में Congress Party का नारा था गरीबी हटाओ, डेश बचाओ, जंता ने भरोसा कर लिया जनता ने इन पर भरोसा किया 1971 में इनको पूर्ड बहुमत से सरकार दिया लेकिन तीन साल के बाद 1974 में इस देश में लोक ना एकजय परकास ना राएन के नित्रित में आज तक के आजाद भारत का सबसे बड़ा जन अंदोलन हुआ क्योंकि इन्होंने जनता से किये गए वादे को नहीं निभाया और जब इनको लगा 1974 में जन अंदोलन जब चरंपर पहुचा और जब चरंपर पहुचा और सुप्रीम कोट ने जब राए बरेली से श्रीमती इंद्रा गांधी के चुनाओ को अवद घोसित कर दिया तो रातो रात देश में इमर्जेंसी लागू हो गया हम सब हम सब उठा के जिल में बंद कर दिये गए मुझको याद है मुझने देखा है आपात का लागू हुआ हापात का लागू होने के बाद क्या हुआ सारे सारे संबधानिक सारे संबधानिक और देश की जंता का जो फंडमेंटल राइट था वह राइट बंद कर दिया गया किसी को बोलने का हक नहीं था किसी को चिलाने का हक नहीं था किसी को कुछ भी एक सब्द बोलने का प्रेस की अजादी पर लगा दिया गया हम सब लोग उठा के जेल में बंद कर दिये गया मैं भी रहा हूँ मैं भी रहा हूँ जेल में उठा के बंद कर दिया गया और सभापती महुदै आज जब आ रहे थे जब देज सदन का जब पहला दिन का सत्र था तो संबिधान का किताब लेके कॉंग्रेस पार्टी के लोग आ रहे थे आज भी ने तब विपक्ष बोल रहे थे संबिधान की जय हो अरे जिस व्यक्ति ने और जिस पार्टी ने इस देश के संबिधान का धज्जी उड़ाया हो जिस पार्टी ने इस देश के संबिधान को चकना चूर किया हो जिस पार्टी ने इस देश के संबिधान को कलाइंकित किया हो उसको संबिधान लेके सदन में आने का क्या हाख है और संबिधान की बात करने का क्या हाख है उनको कोई हक नहीं है संबिधान के बारे में चर्चा करने का सारी जिंदगी कॉंग्रेस पार्टी ने संबिधान इकसंथाओं को संबिधान को समाप्त करने का काम किया है पूरा इमर्जनसी इसका गवा है पूरा इमर्जनसी इसका गवा है तो इसी को कोई सहास नहीं था कहीं नहीं और ये सत्थ है ये सत्थ है और सत्थ सुनने की सत्थ सुनने की आदत डालिए सत्थ जानिए सच्चाई सच्चाई ये देश का इतिहास जब भें लिखा जाएगा इस देश का इतिहास जब लिखा जाएगा तो आपा काल कलंकित करने का वाला काला अध्याय के रूपे संभिधान में लिखा जाएगा ये बात है ये बात है आप बहुत चर्चा कर रहे थे बहुत बहुत आप मत बोलिए ना भी आपका पाटी के नेता भी वही थी इमर्जेंसी के समर्थन में थी ममता बनर जी भी उसमें कॉंग्रेस पाटी में थी और इमर्जेंसी का समर्थन कर रही थी आप मत बोलिए सवगत रह साथ हम लोग भुगते हैं हम लोग ने पीडा सही है हम लोग को सर्द मालूम है इसलिए आप ही चले जाइए दुचार बार बन जाइएगा बंगाल में चिंदा मत करिए आभी तो खाली कानून का किताब लेकर खड़ा हो जा रहा है इसलिए खाली टिकेट आप को दे के लोग सवा कर मिंबर बना दिये जा रहा है तो इसलिए खाली सम्विधान देखाते रहिए सम्विधान से कोई लेना देना अपनों का है नहीं सम्विधान से कोई मतलव आपनों का है और कई पार्टियां कई पार्टियां इस सदन में वो भी लेके आए सम्विधान की पृति साथ में लेके आए डीम के पार्टी या आपको समझवादी पार्टी कर समझवादी पार्टी और डीम के पार्टी को संभिधान लेके सदन में आने का हाग है इसलिए कि मुझको याद है कि जब इमर्जंसी लाग हुआ तमिल नाडू में सिरी करुना निथी साहब के नितुरतों में सरकार थी ृष और इस कांग्रेस पार्टी ने करुना निथी के सरकार को बर्खास कर दिया और सबको उठाके जेल में बंद कर देने का काम किया लेकिन अब आज डियेमके के लोगों को समाजवादी पार्टी के लोगों को की मजबूरी है कि कॉंग्रेस पार्टी के साथ साथ संबिधान का लेके चलें लेकिन घूमिये साथ रहिए जरूर लेकिन संबिधान संबिधान को दोस्त करने वाले पार्टी का समर्थन मत यह हम आप से आगरा करना चाहेंगे, Congress party का है अरे जादियू का बात का करेंगे देश का बात कर रहे हैं, तो आपका नेता आपका नेता तो भासन कर रहा था मंचवाला political भासन कर रहा था, जैसे लगता है कि public meeting में बोल रहा हूं, आप वही सार हो इस देस में इस देस में जॉर्ज फरनांडी सेक नेता थे जॉर्ज फरनांडी सेक ऐसा नेता था जिससे जिसकी डेस भाती रोम रोम में भरी हुई थी इमर्जेंसी के दोरान जॉर्ज फरनांडी सेको कतना कलंकित करने का काम परतारित करने का काम और अपमानित करने का काम इन लोगों ने किया और यह संबिधान की बात कर रहे हैं यह संबिधान की रक्षा की बात कर रहे हैं बड़ा अस्चर्ज हो रहा है हम लोग तो इसलिए स बिरोधी दल का परिवार संभिधान बिरोधी है काला ध्याय में आपके परिवार का इतिहास लिखा जाएगा इस देश के इतिहास इसलिए आपो करिए अध्यक्ष महदे सभापती महदे पूरे चुनाव प्रचार के दौरान इन्होंने इस देश की चुनाव प्रकिरिया पर प्रसंचिन खड़की इस देश की चुनाव प्रकिरिया पर प्रसंचिन खड़की ऐसा घूम घूम के प्रचार करते रहे जैसे लगता है कि देश में चुनाव निस्पक्ष होई नहीं र किया बीच बीच में सुप्रीम कोट जाते रहे चुनावा योक को और इभियम मसीन को चुनोती देने के लिए और इनको और अगर इभियम खराब है इभियम खराब है तो सौगत राह जी ममता दिदी का सरकार बंगाल में कैसे बन गया हिमाचल में आपकी सरकार कैसे बन गई करनाटक में करनाटक में आपकी सरकार कैसे बन गई तेलंगना में आपकी सरकार कैसे बन गई अगर EVM खराब है तो जब आपको मिल जाए तो बड़ा अनन्द में और जब हारने का बारी आए तो ऐसा सो करिये कि जैसे लगता है कि निस्पक्ट चुनाव नहीं हो रहा है बहिमानी से को जीत रहा है अरे देश की जनता कभी आप पर भरोसा नहीं करेगी बैलोट पेपर जब चुनाव होता था हम लोगों ने देखा बैलोट पेपर से जो चुनाव होता हम और यही प्रकिरिया आप चलाते रहे और सत्ता का अनंद लेते रहे देश के संविधान का धजी उड़ाते रहे वही आज भी चाहते हैं वही आज भी चाहते हैं नरेंदर मोदी जी की सरकार इसको कभी स्विकार नहीं करेगी इस देश की जनता का भरोसा नरेंदर मोदी ज इसलिए आप इस परचिनता मत किजिये, और इसके साथ साथ मैं आपको और याद है न आपने देखा था, अभी बोल भी रहे था, कोई स्पिकर बोल रहे था, आप मोदिजी पर आरोप लगाते हैं कि संभीधान की धज़ी उड़ा रहे हैं, कौं से संभीधान की धज़ी उड के देश के संबिधान का नमन किया और जिस व्यक्ति ने देश की संबिधान का नमन करके अपने नित्रित उपर और देश की बागडोर समाली ओ उससे संबिधान को खतरा नहीं है संबिधान को खतरा है तो आप से है कॉंग्रेस पार्टी के से है और कॉंग्रेस पार्टी संब विरोधी रही है और रहेगी प्रधान मंत्री जी ने कई उजनाएं चलाई पीएम किसान निधी उजना और जो आज विकास का दर है ये दर आज हम आठ पांचवें नंबर पर थे हम अर्थ वेवस्ता में अधी 11 नंबर पर थे और हम 10 वास में पांचवें नंबर पर आगए और मोदी जी का लक्ष है मोदी जी का संकल्प है आधरनी प्रधान मंतरी मोदी जी ने घोसना किया है कि पांच वर्सों में सब दिये थे अरे सब बता रहे हैं आपको बता दिया आपको बता दिये हैं आपका वही चर्च रहा है अभी उनके साथ घुमिये नेता जी की आत्मा उपर से रो रही होगी अरे नेता जी के नेता जी की आत्मा रो रही होगी एक गार्वे अस्थान पर था आज अर्थ व्यवस्ता पांच में अस्थान पर है और मोदी जी का संकल्प है कि पांच वर्सों में तीसरे अस्थान पर पहुँचाएंगे अकेले भारत का जो योगदान है इस दुनिया के विकासदर में वो 15% है यह मोदी जी की सरकार की उपलब्दी है आपके सरकार की उपलब्दी नहीं है इसके अलावा आज यहां प्रलाजोसी जी बेटे हैं रिनेवेवल इनर्जी देख रहे हैं यह रिनेवेवल इनर्जी आने वाले समय में इस देश में अगर उर्जा पर और बिजली के लिए अगर आत्म निर्वर होना होगा तो Renewable Energy पर ही वही एक मातर सो स्रोत है जिस पर आपको आत्म निर्वार होना होगा धरमल्प से आपकी जरूरतें पूरी हो सकती है भी ततकाल लॉंग रन के लिए वह उचित नहीं है और जो PM सुर्ज घर मुफ्त बिजली योजना प्रधान मंतरी जी ने चलाई है उससे इस के बिजली का उत्पादन सोलर प्लेट के माध्यम से बढ़ेगा और जब बढ़ेगा तो देश बिजली के छितर में आत्म निर्वार होगा और थर्मल पावर थर्मल से आपकी जो उसके उपर जो आपका है हाँ उसके उपर जो आपका डिपेंडेंस है वो डिपेंडेंस घटेगा और आप अपने घरों में बिजली उत्पादन करके बिजली को आगे बढ़ा सकते हैं प्रदान मंतरी मोदी जी का जो गरیबों के प्रतिस संकल्प है असी हजार कडोर लोगों को तो मुफतना देगी रहे हैं प्रदान मंतरी जी ने बीस हजार कडोर रुपे से ज़्यादा उन्होंने किसानों को दिया है और इस कार्जकाल की सुरुवात के साथ भी परदान मंत्री जी ने बीस हजार कड़ो रुपया जारी करके लोगों को घर तक लोगों को किसान पीम किसान संबान निदी पहुँचाने का काम किया है पहला फैसला मोदी जी की सरकार ने किया कि तीन कड़ोर लोगों को घरों का निर्मान कराया जाएगा ये बहुत बड़ा निर्ने है ये संकल्प सक्ति का प्रतिक है और मोदी जी ने जो देश की जंता को जो वादा किया है उस वादा को पूरा करने के प्रतिक उनका जो संकल् उस संकल्प को दिर्ण सिक्षा सक्ति को दरसाता है और इसलिए हम राह महमहिम राश्पति के अभिभासन का समर्थन करते हैं और कॉंग्रेस पार्टी के को संभिधान विरोधी घोशित करते हैं इनको याद है उन्हें सो चौरासी में उन्हें सो चौरासी में जो यहाँ दंगा हुआ था यहाँ जो दंगा हुआ था दिल्ली में यहाँ जो दिल्ली में दंगा हुआ था हजारों की संख्या में कॉंग्रेसियों ने सडक पर घूम घूमके ठीकाव की हत्या करने का काम किया था और ये और झाल झाल